Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV. TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe.
CEO Huawei की कनाडा से बेदखली की कार्रवाई जून में होगी। इन पर धोखाधड़ी के इल्ज़ाम में अमेरिका में मुकदमा चल रहा है। Canadian मिलिट्री ने क्यूबेक में सीनियर रेजिडेंट्स के हवाले से रिपोर्ट जारी कर दी। स्टाफिंग और हिफाजती सामान को अहम चैलेंज करार दे दिया। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी। मुतासर होने वाले अफराद की तादाद सत्तासी हज़ार पाँच सौ उन्नीस हो गई है। टो ट्रक इंडस्ट्री में मुनज़्ज़म जुराइम और तशद्दुद में मुलव्विस मुलजिमान गिरफ्तार। पुलिस का कहना है कि मुलजिमान जनूबी ऑन्टेरियो के इलाके में कंट्रोल हासिल करना चाहते थे। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद अट्ठावन लाख तेरह हज़ार चार हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख अट्ठावन हज़ार एक सौ हो गईं। हांगकांग खुद मुख्तार नहीं रहा। माइक पोम्पियो कहते हैं कि हांगकांग और अमेरिका के दरमियान अरबों डॉलर्स की तिजारत ख़तरे में पड़ गई है। भारत में गर्मी की शदीद लहर, पारा 50 डिग्री तक पहुंच गया। शुमाली इलाकों में उनतीस मई तक शदीद गर्म मौसम की पेशगोई की गई है। ट्रंप की सोशल मीडिया पर पाबंदियां आयद करने की धमकी। अपने एक ट्वीट में इनका कहना था कि रिपब्लिकन्स महसूस करते हैं कि समाजी राब्ते के प्लेटफॉर्म कदामत पसंदों की आवाज़ दबाते हैं। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ।
Canadian वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने अक़वाम मुत्तहिदा के एक अहम इजलास के दौरान आलमी सतह पर बाहमी तआवुन की अपील की है, जिसका मकसद वबाई मर्ज़ कोरोना वायरस के तबाह कुन माशरती और मुआशी असरात को कम करना है। कनाडा और जमैका के सदर ने अक़वाम मुत्तहिदा के मुश्तरका इजलास की सदारत की। ट्रूडो का कहना था कि आलमी मईशत की बहाली और मकामी मईशतों की बेहतरी के लिए हमें आलमी सतह पर मुश्तरका मनसूबाबंदी की ज़रूरत है। उनका कहना था कि हमारे शहरियों को बैनुल अक़वामी इदारों पर एतमाद रखने की ज़रूरत है जो किसी को पीछे नहीं छोड़ते और वो आलमी चैलेंजेस पर काबू पाने के अहल हैं। इजलास में पचास से ज़्यादा सरबराहान ममलिकत और हुकूमती ओहदेदारान ने शिरकत की।
हुआवे टेक्नोलॉजीज की chief executive officer Meng Wanzhou को कनाडा से बेदखल करने के लिए कार्रवाई जून में शुरू की जाएगी। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
हुआवे टेक्नोलॉजीज की chief executive officer Meng Wanzhou को कनाडा से बेदखल करने के लिए कार्रवाई जून में शुरू की जाएगी। मेंग वेंगजू कनाडा में मुकीम है और उन पर धोखाधड़ी के इल्ज़ाम में अमेरिका में मुकदमा चल रहा है। मेंग पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने हुआवे कंपनी के ईरान में काम करने वाली एक कंपनी से ताल्लुकात के बारे में एच को धोखे में रखा। मैंग के वकला ने कनाडा की अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि कनाडा ने ईरान पर इक्तिसादी पाबंदियां नहीं लगाई, इसलिए कनाडा में मैंग पर मुकदमा भी नहीं चल सकता। जज ने दरख्वास्त मुस्तरद कर दी, जिसके बाद मैंग को बेदखल करके अमरीका भेजने का मुकदमा शुरू करने की राह हमवार हो गई है। वाज़ेह रहे कि कनाडा में चीनी कंपनी की ओहदेदार की गिरफ्तारी से दोनों ममालिक के ताल्लुकात पर असर पड़ा है, जबकि चीन ने भी कनाडा के दो बाशिंदों को गिरफ्तार किया हुआ है।
Canadian मिलिट्री की जानिब से क्यूबेक में लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स को दरपेश मसाइल से मुतालिक रिपोर्ट जारी की गई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि सूबे के लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स को इस वबा के दौरान तीन बड़े मसाइल का सामना है। इस हवाले से मजीद जानते हैं।
स्टाफिंग और हिफाजती सामान क्यूबेक के लॉन्ग टर्म केयर होम्स के लिए अब भी एक चैलेंज है। Canadian मिलिट्री की जानिब से क्यूबेक में लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स को दरपेश मसाइल से मुतालिक रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट में उन 25 लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स का मुशाहिदा किया गया है जहां फौज के जवान तैनात हैं। रिपोर्ट में लॉन्ग टर्म केयर होम्स दो जोन्स में तकसीम किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक हुकूमत लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स में हॉट जोन यानी ऐसे सेंटर्स जहां के रिहायशी कोरोना से मुतासिर हुए, जबकि कोल्ड जोन यानी ऐसे सेंटर्स जहां कोरोना वायरस नहीं था, उनके दरमियान तफरीक और मैनेजमेंट नहीं की जा सकी। रिपोर्ट में कहा गया है कि सूबे के लॉन्ग टर्म केयर सेंटर्स को इस वबा के दौरान तीन बड़े मसाइल का सामना है। सबसे बड़ा मसला यह है कि अमले की तरबियत मुनासिब नहीं थी, पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट का मुनासिब इस्तेमाल नहीं किया गया और अमला उन सेंटर्स की देखभाल के लिए नाकाफ़ी था। मुशाहिदे के मुताबिक उन लॉन्ग टर्म सेंटर्स में स्टाफ और उसकी सलाहियत के बेहतर बनाने की अशद ज़रूरत है। रिपोर्ट के मुताबिक जब फौजी अहलकार उन सेंटर्स में पहुंचे तो यहाँ सूरत हाल इंतहाई नामुनासिब थी। ताहम अमले की तरबियत और दीगर इकदामात की बदौलत अब यहाँ हालात कदरे बेहतर हुए हैं। रिपोर्ट सूबाई हुकूमत को भी इरसाल कर दी गई है।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छः हज़ार सात सौ पैंसठ तक जा पहुँची है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव का सिलसिला जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद सतासी हज़ार पाँच सौ उन्नीस हो गई है। मुल्क भर में कोरोना वायरस के बायस हलाक होने वाले अफराद की तादाद छः हज़ार सात सौ पैंसठ तक जा पहुंची है। क्यूबिक सूबा कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है, जहां इस वक्त तक उनचास हज़ार एक सौ उनतालीस अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद चार हज़ार दो सौ अट्ठाईस तक पहुंच चुकी है। ऑन्टेरियो में कोरोना वायरस से छब्बीस हज़ार चार सौ तिरासी अफराद मुतासिर हुए हैं, जबकि हलाक होने वाले अफराद की तादाद दो हज़ार एक सौ पचपन है। अल्बर्टा में छः हज़ार नौ सौ छब्बीस अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं, जबकि एक सौ इकतालीस अफराद कोरोना वायरस के बायस हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में अब तक पच्चीस सौ पचास अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक सौ है।
पुलिस ने टो ट्रक इंडस्ट्री में मुनज़्ज़म जुराइम और तशद्दुद में मुलव्विस मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
पुलिस ने टो ट्रक इंडस्ट्री में मुनज़्ज़म जराइम और तशद्दुद में मुलव्विस मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस का कहना है कि गुज़िश्ता तीन सालों में चार कत्ल कम अज़ कम तीस आतिशज़दगी के वाक़यात का ताल्लुक टर्फ वॉर से है। पुलिस का कहना था कि मुतअद्दिद मुनज़्ज़म जराइम पेशा गिरोह जनूबी ऑन्टेरियो पर कंट्रोल हासिल करने के लिए तशद्दुद और अमलाक को नुकसान पहुंचाते थे। पुलिस ने बताया कि York police, Ontario provincial police, Toronto police और कनाडा रेवेन्यू एजेंसी के तफ्तीशकारों ने ज्वाइंट फोर्स तहकीकात का आगाज़ किया, जिसे प्रोजेक्ट प्लेटिनियम का नाम दिया गया था, जिसके तहत कत्लो गारतगिरी, हमलों, आतिशज़नी, धमकियों और अमलाक को नुकसान पहुंचाने के वाक़यात की तहकीकात की गई थी। पुलिस ने मजमूई तौर पर उन्नीस गिरफ्तारियों का ऐलान किया है।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद अट्ठावन लाख तेरह हज़ार चार सौ हो चुकी है, जबकि इससे हलाकतें तीन लाख अट्ठावन हज़ार एक सौ हो गईं। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद अट्ठावन लाख तेरह हज़ार चार हो चुकी है, जबकि उससे हलाकतें तीन लाख अट्ठावन हज़ार सौ हो गईं। अमरीका ताहाल कोरोना वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासरा मुल्क है, जहां न सिर्फ कोरोना मरीज बल्कि उससे हलाकतें भी अब तक दुनिया के तमाम ममालिक में सबसे ज़्यादा हैं। अमरीका में कोरोना वायरस से अब तक एक लाख दो हज़ार एक सौ सात अफराद मौत के मुँह में पहुँच चुके हैं, जबकि उससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद सत्रह लाख पैंतालीस हज़ार नौ सौ ग्यारह हो चुकी है। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की फहरिस्त में ब्राज़ील दूसरे नंबर पर पहुंच गया है, जहां कोरोना के मरीजों की तादाद चार लाख चौदह हज़ार छह सौ इकसठ तक जा पहुंची है, जबकि ये वायरस पच्चीस हज़ार छह सौ सत्तानवे जिंदगियां निकल चुका है। कोरोना वायरस से रूस में कुल अमवात चार हज़ार एक सौ बयालीस हो गई, जबकि उसके मरीजों की तादाद तीन लाख उनासी हज़ार इक्यावन हो चुकी है। भारत में कोरोना वायरस से चार हज़ार पाँच सौ चालीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि उससे मुतासरा मरीजों की तादाद एक लाख अट्ठावन हज़ार आठ सौ सत्तानवे हो गई। चीन जहां दुनिया में कोरोना का पहला केस सामने आया था, वहां कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद बयासी हज़ार नौ सौ पचानवे और उससे अमवात चार हज़ार छह सौ चौंतीस हो गई हैं। सऊदी अरब में कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात चार सौ पच्चीस रिपोर्ट हुई हैं, जबकि उसके मरीजों की तादाद अठहत्तर हज़ार पाँच सौ इकतालीस तक जा पहुंची है। मक्का मुकर्रमा शहर में कर्फ्यू के औकात में नरमी का ऐलान कर दिया गया। सऊदी वज़ारत दाखिला के मुताबिक कर्फ्यू में नरमी का नफाज दो मरहलों में होगा। कर्फ्यू में नरमी का पहला मरहला इकतीस मई और दूसरा मरहला इक्कीस जून से शुरू होगा।
माइक पॉम्पियो ने कहा है कि कोई भी समझदार शख्स ज़मीनी हकाइक को देखते हुए अब ये बात नहीं कर सकता कि हांगकांग को चीन से खुद मुख्तार हैसियत हासिल है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने कांग्रेस को तस्दीक कर दी है कि चीन के नाफिज करदा नए एक्ट के बाद अब हांगकांग की खुद मुख्तार हैसियत नहीं रही, जिसके बाद हांगकांग और अमरीका के दरमियान अरबों डॉलर्स की तिजारत ख़तरे में पड़ गई है।
एक बयान में माइक पॉम्पियो ने कहा कि कोई भी समझदार शख्स ज़मीनी हकाइक को देखते हुए अब ये बात नहीं कर सकता कि हांगकांग को चीन से खुद मुख्तार हैसियत हासिल है। अमरीका पहले ही हांगकांग से मुतालिक चीन के फैसले को तबाहकुन करार दे चुका है। उन्होंने कहा कि सीनियर अमरीकी सफ़ीर कह चुके हैं कि चीन की मुतल्लिका कानून साजी हांगकांग की खुद मुख्तारी के ताबूत में आखिरी कील साबित होगी। अमरीका ने गुज़िश्ता साल हांगकांग के मुजाहिरीन के लिए इंसानी और जमहूरी हुकूक पर एक कानून पास किया था। माइक पॉम्पियो का कहना है कि इसी कानून के तहत अमरीका को हर साल चीन से हांगकांग की खुद मुख्तारी की तस्दीक करना होती है। हांगकांग की खुद मुख्तारी से मुतालिक फैसला खुशकुन नहीं है। अब ये वाज़ेह है कि चीन हांगकांग को अपने ज़ेर तसल्लुत ला रहा है।
भारत में गर्मी की शदीद लहर जारी है। भारतीय रियासत राजस्थान में पारा 50 डिग्री को छू गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
भारत में गर्मी की शदीद लहर जारी है। भारतीय रियासत राजस्थान में पारा 50 डिग्री को छू गया। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली में मंगल का रोज माह मई में दो दहाइयों का गर्म तरीन दिन रहा। नई दिल्ली रियासत पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के इलाके शदीद गर्मी की लपेट में हैं। गुज़िश्ता रोज राजस्थान के इलाके चूरू में दर्जा हरारत पचास डिग्री को छू गया। नई दिल्ली में भी पारा सैंतालीस अशारिया छह डिग्री की रिकॉर्ड सतह तक जा पहुंचा। ग्लोबल वेदर वेबसाइट के मुताबिक मंगल को भारत का ये खित्ता दुनिया का गर्म तरीन खित्ता रहा। भारत के शुमाली इलाकों में उनतीस मई तक शदीद गर्म मौसम की पेशगोई है।
सदर डोनाल्ड ट्रंप ने समाजी राब्ते की वेबसाइट्स पर अमेरिका में कदामत पसंद तबके की आवाज़ दबाने का इल्ज़ाम लगाते हुए इन्हें नए ज़ाब्तों का पाबंद करने या मुकम्मल बंदिश की धमकी दी है। इस हवाले से मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
सदर डोनाल्ड ट्रंप ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर अमेरिका में कदामत पसंद तबके की आवाज़ दबाने का इल्ज़ाम लगाते हुए उन्हें नए ज़ाब्तों का पाबंद करने या मुकम्मल बंदिश की धमकी दी है। मंगल को अपने एक ट्वीट में उनका कहना था कि रिपब्लिकन्स महसूस करते हैं कि समाजी राब्ते के प्लेटफॉर्म कदामत पसंदों की आवाज़ दबाते हैं। उन्हें ऐसा करने देने से पहले हम उन पर सख्त ज़ाब्ते लागू करेंगे या उन्हें बंद कर देंगे। सोशल मीडिया के उन प्लेटफॉर्म्स ने 2016 में ऐसी ही नाकाम कोशिशें की थी और इस बार वो ज़्यादा सफाई से ये काम करना चाहते हैं। वाज़ेह रहे कि सदर ट्रंप ने 26 मई को एक ट्वीट किया था जिसमें कैलिफोर्निया के गवर्नर पर इल्ज़ाम आयद किया गया था कि वो डाक के जरिए वोट देने का इंतजामी हुक्मनामा जारी करके इंतखाबात में धांधली करने की तैयारी कर रहे हैं और लाखों बैलेट पेपर्स बगैर किसी तस्दीक के इरसाल करके नताइज पर असरअंदाज होने की कोशिश का आगाज़ हो चुका है। ताहम Twitter ने सदर ट्रंप के इस ट्वीट पर गेट दी फैक्ट की तंबी चस्पा कर दी, जिस पर क्लिक करने से मालूम होता है कि सदर ट्रंप का बयान खिलाफ वाक़या है और बैलेट पेपर्स की सहूलत सिर्फ तस्दीक शुदा वोटर्स ही को फराहम की जाएगी। आलमी मीडिया के मुताबिक Twitter के इस इकदाम के बाद सदर ट्रंप की जानिब से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के खिलाफ शदीद रद्द अमल सामने आया है। उन्होंने अपने ट्वीट में भी इस पस मंज़र का हवाला दिया है। उनका कहना था कि डाक के जरिए दिए गए वोट चोरी हो सकते हैं, उनमें जालसाजी और धोखाधड़ी मुमकिन है। जो जितना ज़्यादा धांधली करेगा वो जीत जाएगा, जिस तरह सोशल मीडिया करता है। उन्होंने सोशल मीडिया को फौरी तौर पर अपना किबला दुरुस्त करने की तंबीह भी की।
अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
YouTube पर TAG TV का चैनल Subscribe कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।